Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Prasanna Murudkar. और ये जो वीडियो है ये कंटिन्यू हो रहा है लास्ट जो मेरा Alibag का जो वीडियो है जहाँ पे हम लोग m2m ferry से और यहाँ पे मुंबई तक आए थे। तो उसके बाद हम लोग मैं बिल्डिंग के नीचे मैंने बोला था कि मैं घर पे जाके या बाद में वीडियो एंड करूँगा, बट इतना थक गए थे हम लोग के सीधा आके सो गए। उसके बाद मुझे बहुत I think office का काम बहुत ही ज़्यादा था कंटिन्यूसली, तो मुझे फिर एक तो शूट करने को नहीं मिला फीडबैक। तो उसी दौरान मैं थोड़ा सा सर्च कर रहा था m2m के बारे में, तो मुझे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली। तो I think मेरा वो जो एक डिसीजन था कि एंड वहाँ पे ना करना, वो एक्चुअली में काम है, या फिर एक नया वीडियो है ये। सो, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि जो मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस था m2m फेरी के बारे में, और किस तरह से सेकेंड थिंग is किस तरह से आप फेरी बुक कर सकते हैं, और is it really worth travelling by m2m ferry. So ये तीन पॉइंट के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो without any wasting time let's start the video. और before starting the video do subscribe the channel and hit like button, थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी। So let's start the topic. First of all m2m के बारे में मैं थोड़ी सी आपको इन्फॉर्मेशन uh, बता देता हूँ कि जो मैंने uh, जो मैंने थोड़ा सा ढूंढ रहा था उसकी इन्फॉर्मेशन फाइंड कर रहा था। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो शिप है ये ग्रीस से इंपोर्ट की गई है एंड अराउंड 500 500 लोग उसमें uh, एक टाइम पे ट्रैवल कर सकते हैं, और उसके साथ साथ 170 कार्स 170 कार्स पार्क हो सकती है उस शिप में। तो यस रियली ये बहुत बड़ी शिप है। उसके साथ साथ आपको upper deck, open deck area मिलता है जहाँ से आप ब्यूटीफुल जो भी सी है उसका एक्सपीरियंस ले सकते हैं। उसके साथ साथ आपको एसी लाउंज मिलता है, उसके साथ साथ लग्जरी लाउंज भी आपको मिलता है। वो कैसे मिलता है वो मैं आपको बाद में वीडियो में बताता हूँ। उस और जो भी वहाँ पे जो क्रू काम करता है वो भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। मतलब इवन स्टार्टिंग से आपकी कार, कार अंदर जाएगी, अगर आप कार से जा रहे हैं तो, अगर बाइक से जा रहे हैं तो बाइक, इवन फॉर साइकिल्स। और जब भी आप एंटर करोगे तो वहाँ से आपको प्रॉपरली आपके ऑर्गेनाइज की जाएंगी आपकी कार, और सो वो हेल्प करने में वहाँ का क्रू बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प सॉरी हेल्प हेल्प करता है। So I think they are very helpful और आपको भी अच्छा लगता है, बहुत ही सिक्योर लगता है। इवन जो अपर डेक अपर डेक के ऊपर भी जो क्रू उनके हैं, जो स्टाफ है उनका, वो भी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, आपको प्रॉपरली गाइड करता है। जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, जो भी डायरेक्शन आपको चाहिए, वो आपको प्रॉपरली वो देता है, दे, वो लोग देते हैं आप। उसके साथ साथ वहाँ पे m2m ये जो फेरी है वहाँ पे एक कैफ़े है। मतलब आपको अगर ट्रैवल करते करते आपको कहीं भूख लगे तो उसके उसके लिए वहाँ पे एक कैफ़े भी है। डिसेंट अमाउंट ऑफ प्राइस वहाँ पे फूड की रहती है और क्वालिटी भी बहुत अच्छी रहती है। तो ऐसे नहीं है कि आपको शिप है तो लो क्वालिटी वगैरह मिले, ऐसा कुछ नहीं है। इवन जो कॉफ़ी है, नॉर्मल चाय और जो भी आप ब्रेकफास्ट खाएंगे वो आपको एक कैफ़े, अगर आपने कभी कैफ़े में कैफ़े में जाके खाना खाया है तो वो जिस रेट में मिलता है उसी रेट में यहीं पे मिलता है। ऐसे नहीं है कि ज़्यादा एक्सपेंसिव है because it is on ship वगैरह, ऐसा कुछ नहीं है। उसके साथ साथ वॉशरूम्स जो भी है, वॉशरूम्स बहुत ही क्लीन है। मैंने वीडियो में भी आपको दिखाया कि वॉशरूम बहुत ही क्लीन और अच्छा है और बहुत ही सीनिक व्यू वहाँ से आता है। सो, ऐसे नहीं है कि बस शिप के बाहर से आपको व्यू आता है, ऐसे नहीं है। अगर आप वॉशरूम भी यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ से भी आपको बहुत ही अच्छा जो बेसिंग है वहाँ से बहुत बड़ी विंडो है, वहाँ से आपको आउटसाइड एरिया साथ साथ अगर आप पेट के साथ ट्रैवल कर रहे हैं तो पेट के लिए अलग से एक जगह है, आपको पेट के साथ वहाँ पे रुकना पड़ेगा। कोई आपका घर का एक पर्सन वहाँ पे उनके साथ रुक सकता है, उन्हें बस वहाँ पे छोड़ नहीं सकते, उनके साथ आपको बैठा रहना, बट एक साइड में उनके लिए भी जगह है। सो ओवरऑल जो एक्सपीरियंस जो रहता है मेरा या किसी का भी वो बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि हम लोग लाइफ टाइम लाइफ में कितनी बार बोट से ट्रैवल करते हैं। तो ये जो बोट है इतनी बड़ी बोट है कि बस लोगों को ही नहीं, उस उनके साथ साथ उनकी कार्स, उनके बाइक्स, उनके साइकिल्स को भी ट्रैवल लेके जाती है। उसके साथ साथ I think Mandwa से मुंबई पोर्ट से मांडवा के लिए नॉर्मल बोट्स भी जाते हैं, पैसेंजर बोट्स जाते हैं, बट वहाँ पे कैसे ना सिर्फ लोग ही रहते हैं, कार्स और बाइक्स अलाउड नहीं रहता। तो बट ये बोट इतनी बड़ी है कि उसके आपके आपके साथ साथ आपकी कार और बाइक्स भी इसमें जाएगी। तो यस डेफिनेटली अगर आपने इसका एक्सपीरियंस अभी तक नहीं लिया है तो डेफिन तो प्लीज़ एक बार एक बार बोट से ट्रैवल करके देखिए, आपको बहुत मज़ा आएगा। ये जो एक्सपीरियंस रहेगा ना सच में, क्योंकि हम लोग हमेशा बोट में नहीं बैठते, इवन कोई बड़ी जर्नी भी करनी है, इवन आपका गांव कोस्टल एरिया में भी रहेगा, फिर भी हम लोग बोट से नहीं जाते और बहुत सारे बोट्स वहाँ पे जाते भी नहीं है। सो एक अच्छा सा बहुत खूबसूरत एक्सपीरियंस आपको मिलता है। सो डेफिनेटली रिकमेंडेड, एक बार तो आपको करना ही चाहिए। So second is how to book your ferry. Ferry book करने के लिए आपको फर्स्ट ऑफ ऑल उनके m2m ferry जो वेबसाइट है वहाँ पे जाना पड़ेगा। मैंने यहाँ पे लेफ्ट साइड में मेरे दिखाया कि यहाँ पे कैस किस तरह से उनका जो पेज है, वेब पेज है वो दिखता है। सो, आप वहाँ पे जब जाएंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप डेट या फिर वो कोई भी आपके फेरी बुक करने से पहले एक बार शेड्यूल ये जो ऑप्शन है ना उस पर जाइए। जब भी आप बुक करना चाहते हैं तो प्लीज़ फर्स्ट एक बार शेड्यूल जो ऑप्शन है ना वो एक बार चेक कीजिए। शेड्यूल में आपको पता चलता है कि आपको आ, कौन सी डेट पे कितने फेरीज़ आपके अवेलेबल है। अगर बुकड हो गई है अगर बुकड हो गई है बुकड हो गई है कोई फेरी तो फिर भी उसके अलावा और कौन से कौन से ऑप्शंस आपके पास है वो आपको पता चलते हैं, और कौन से दिन फेरी जाने वाली है, कौन से दिन उनका ऑफ है, ये भी सारी इन्फॉर्मेशन आपको वहीं से पता चलती है। इसलिए फर्स्ट ऑफ ऑल शेड्यूल में जाइए और एक बार डेट और डेट चेक कीजिए। डेट चेक करने के बाद आपको वहाँ पे दिन में कितनी फेरी जाने वाली वो आपको पता चल जाएगा। वीक डेज में तीन M2m ferry तीन राउंड मारती है, Mumbai to Mandwa and Mandwa to Mumbai. Start होती है मुंबई से, एवरी डे मुंबई से ही बोट स्टार्ट होती है और एंड में मुंबई पे आके ही रुक जाती है। सो वीक डेज में तीन राउंड्स होते हैं और वीकेंड में चार राउंड होते हैं। तो जब भी आप शेड्यूल देखेंगे उस उसमें आपको पता चल जाएगा कि आपका टाइमिंग कौन सा है उस दिन के फेरी का, और उस तरह और ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगा बुक करने के लिए। सो शेड्यूल करने के बाद अभी आपको पता चलेगा कि आपको कौन से दिन में जाना है और कौन से टाइम में आपको फेरी फेरी लेनी है। ये दो चीज़ें आपको पता चल गई। उसके बाद आपको सेकंड ऑप्शन, उसके बाद आ जाते हैं आपको कि आपके टिकट बुकिंग के। तो उसमें ना तीन कैटेगरीज होती है। एक जो होती है I think Skoda ने m2m फेरी को I think sponsor किया है या फिर पता नहीं, बट स्कोडा के कार के नाम नाम से उन्होंने वो कैटेगरीज डिवाइड की है। So first is Skoda squash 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 करके है नाम कुछ तो। सो वो सबसे सस्ती जो टिकट है आपको उसी में मिलेगी। It is three sixty rupees per person, three sixty rupees per person. और अगर इसमें देखा जाए कि अगर थ्री सिक्सटी रुपीज़ में आपको क्या क्या मिल रहा है, then indoor उसमें आपको आउटडोर जो है, आउटडोर जो डॉग, आउटडोर जो सिटिंग एरिया है वहाँ पे आपको एक्सेस मिलता है। उसके साथ साथ जो एसी लाउंज है उसका एक्सेस आपको मिलता है। जो कैफेटेरिया है आप वो यूज़ कर सकते हैं। जो गिफ्ट शॉप है वहाँ पे आप जा सकते हैं। पेट शॉप आपको मिलता है। पेट शॉप जो पेट स्पेस है जो आप वहाँ पे आप अपना पेट लेके आप रुक सकते हैं, तो वो एक्सेस आपको मिलता है। उसके साथ साथ आप अपनी सीट्स, मतलब जो एसी लाउंज है वहाँ पे आप अपनी सीट्स भी बुक कर सकते हैं, बट उसके लिए एडिशनल चार्जेस होते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती है थ्री सिक्सटी रुपीज़ में, जो सबसे सस्ती वाले टिकट है। Then अगर समझो आपको उससे थोड़े हाई रेंज में जाना है, then there is a second option which is four fifty Skoda Octavia. Skoda Octavia में आपको वो सारी चीज़ें मिलती है फर्स्ट और प्राइमरली जो आपको थ्री सिक्सटी रुपीज़ में मिल रही है। उसके साथ साथ उसके अलावा जो अपर डेक एरिया है वहाँ का एक्सेस आपको मिलता है। वहाँ पे एक बार है तो बाहर का एक्सेस आपको मिलता है और हंड्रेड रुपीज़ ऑफ मिलता है आपको आपकी फर्स्ट बियर पे पर पर्सन। तो आप भी अगर आप जा रहे हो वहाँ पे और फोर फिफ्टी रुपीज़ की आपकी टिकट है तो आपको फर्स्ट जो बियर आप खरीदेंगे उसमें आपको हंड्रेड रुपीज़ ऑफ मिलेगा। सो, शायद वन फिफ्टी रुपीज़ की भी रह सकती है बियर, वन टू हंड्रेड की भी, टू हंड्रेड रुपीज़ की भी रह सकती है, तो आपको उसके ऊपर हंड्रेड रुपीज़ ऑफ मिलेगा per person, only for one beer. उसके बाद में जो थर्ड कैटेगरी है जो थोड़ी सी लिटिल एक्सपेंसिव है वो है स्कोडा सुपर्ब। स्कोडा सुपर्ब में आपको स्कोडा थ्री सिक्सटी रुपीज़ की जो टिकट है। उसके बाद बाद स्कोडा सुपर्ब का सुपर्ब ऑक्टाविया का जो ऑक्टाविया में जो भी आपको सारी चीज़ें मिलती है वो तो मिलेगी ही मिलेगी। उसके साथ साथ आपको एक private AC lounge, luxury indoor AC lounge आपको उसमें मिलता है। उसमें आपको एक प्राइवेट बटलर भी दिया जाता है। उसमें आपको ड्रिंक्स और स्नैक्स और थिंक कॉम्प्लीमेंट्री रहते हैं वहाँ पे। उसके साथ साथ आपको प्रायोरिटी चेक इन भी मिलता है आपकी गाड़ी के लिए और प्रायोरिटी चेकिंग मिलता है आपके कार पार्किंग के लिए। और सो ये सारी चीज़ें मिलती हैं आपको स्कोडा सुपर्ब में। I think इसी के लिए जो उसका प्राइस है वो twelve hundred twelve hundred and fifty rupees है। सो <laughs> आप पहले डिसाइड कीजिए कि आपको कौन से साइड में जाना है, then आप ये सारी चीज़ें, ये जो भी कैटेगरी है उस कैटेगरी में से आप चूज़ कर सकते हैं। मोस्ट ऑफ लोग थ्री सिक्सटी नहीं तो फोर फिफ्टी चूज़ करते हैं, मैंने देखा है। ट्वेल्व फिफ्टी वाले तो लोग I think अंदर ही रहेंगे ये सारे इस बॉक्स के अंदर, तो इसी के लिए किसी को पता नहीं चलता कि वो अंदर है। I think they are experiencing the real luxury. So तो अपने चूज़ कर लिया कि आपको कौन सी टिकट है। हम लोगों ने थ्री सिक्सटी रुपीज़ की टिकट चूज़ की थी। उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन जो होता है वो आपको पूछता है कि आपके पास कौन सी गाड़ी है। तो अगर आपके पास कार है तो कार, I think ये ऑप्शन पहले ही आ जाता है कि आपके पास कौन सी गाड़ी है, तो आपको बाइक, बाइक, कार या बाइसिकल, ये तीनों में से एक ऑप्शन चूज़ करना है। फिर आप टिकट बुकिंग करेंगे और उसके टिकट बुकिंग के बाद में फिर आपको कार की कैटेगरी पूछेगा कि आपकी कार कौन सी कैटेगरी में आती है। तो बस आपको ऑप्शन देखना है कार का, वहाँ पे कंपनीज रहेगी और जो कार के जो नाम्स रहते हैं वो रहेगा। जैसे अगर समझो मारुति है तो मारुति की कौन सी कार, मारुति की फिर एट हंड्रेड ऑल्टो आ जाएगी, स्विफ्ट मारुति सुजुकी की स्विफ्ट आ जाएगी। तो ऐसे कैटेगरी वाइज उनका नाम लिखा रहता है। तो आपको चूज़ करना है जो minimum amount of minimum amount जो है, I think Alto अगर हम लोग सबसे छोटी मान लेते हैं तो हैचबैक कार के लिए मिनिमम थाउजेंड रुपीज़ वहाँ पे चार्ज है एक गाड़ी का। उसके बाद अगर आपकी सीडान कार है, मतलब अगर सियाज हो गई, तो इस कैटेगरी में जो कार्स आती है, तो अगर ये आपकी आपके पास उस कैटेगरी की सीडान कैटेगरी की कार है, then आपको जो रेट लगने वाला है कार के लिए वो है twelve hundred rupees. If you have a luxury car, B M W, Mercedes, फिर वो चला जाएगा लैम्बोर्गिनी वगैरह, वो सारी चीज़ें वहाँ पे ऑप्शंस दिया हुआ है। तो वो सारी कार्स के लिए सेवनटीन हंड्रेड, तो मैक्सिमम ना मैक्सिमम अमाउंट है किसी कार के लिए तो that is a seventeen hundred rupees. फिर रोल्स रॉयस भी हो सकती है, उसमें कोई भी हो सकती है। तो सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ मैक्सिमम हो जाएगी। फिर अगर आपके पास अगर बाइक है तो बाइक के लिए वहाँ पे ऐसे कोई ऑप्शन वगैरह नहीं है कि कौन सा ब्रांड है वगैरह कुछ। बाइक के लिए ओनली टू हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करना पड़ता है। उसके बाद if you have a cycle then आपको हंड्रेड रुपीज़ पे करना पड़ता है उसके लिए। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद आप फाइनल चेकआउट अमाउंट के लिए जाएंगे।
फिर आपको पता चलेगा कि आपने जिस कैटेगरी में आपका टिकट बुक किया है उसके बाद आपके पास जो कार, अगर कार है तो कार, बाइक है तो बाइक, तो फिर टोटल अमाउंट आपको वहाँ पे दे देगा। तो एक, अगर दो लोग जा रहे हैं, हम लोग दो लोग थे, एक बाइक, एक बाइक और बाइक के ऊपर दो लोग, तो अराउंड, अराउंड आप कैलकुलेट करेंगे with G S T thousand plus उसका अमाउंट चला जाता है। सो ये पे, पे करने के बाद आपको ईजी आपकी टिकट बुक हो जाएगी। It is so simple, ऐसा कुछ बड़ी प्रोसेस नहीं है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ईजी है। तो मुझे uh, मेरा एक्सपीरियंस क्या था और उसके साथ साथ does the M to M ferry really worth it Mumbai to Poona, Mumbai to sorry Mumbai to Alibag ये जो लेके जा रही हमें क्या रियल में हमें उसका इतना यूज़ होने वाला है। सो, उसके लिए पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हम लोगों ने जो राइड स्टार्ट की थी वो Mumbai to Alibag हम लोगों ने फर्स्ट डे बाइक पे गए थे और उसके बाद अलीबाग से जो मुंबई आए थे हम लोग वो फेरी से आए थे। सो, दोनों दिन का अगर मैं आपको कैलकुलेट करके बताऊँ तो बाय रोड से जब भी हम लोग गए थे तो हमें अराउंड साढ़े तीन से चार घंटे लगे थे। साढ़े सात पौने आठ आठ के आसपास हम लोग यहाँ से निकले थे। उसके बाद ब्रेकफास्ट किया, मॉरिस थोड़ा सा लेट आया, मेरा दोस्त लेट आया था तो उसका वेट किया। उसके बाद हम लोग होटल पहुँचे साढ़े ग्यारह के आसपास में। तो हम लोग ऑलमोस्ट साढ़े तीन से चार घंटे में होटल पहुँच गए थे। नेक्स्ट डे जब भी हम लोग m2m से घर पे आने, घर पे, घर के लिए निकले थे तो सुबह साढ़े ग्यारह बजे हम लोग निकले थे वहाँ से और शाम को साढ़े पाँच बजे हम लोग यहाँ पे पहुँचे थे। ऑलमोस्ट सिक्स आवर्स की जर्नी हो गई थी। सो, एक चीज़ तो कंफर्म हो गई थी, अगर आप, मैं थाना में रहता हूँ, सो अगर आप थाना या फिर नवी मुंबई या I think western side में रहते हैं या ईस्टर्न साइड में रहते, ईस्टर्न मुंबई रहते या फिर बोरीवली साइड में ऐसा कुछ रहते, तो आपके लिए I think distance जो है वो बाय रोड ही बहुत ही ईजी हो जाएगा। If you are living in south Mumbai then definitely आपको एक्सेस बहुत ही जल्दी फट से मिल जाता है पोर्ट का, तो आप बोट से बहुत ही ईजीली और कम टाइम में आ सकते हैं। But people who are living in in western western और थाना, then उन लोगों के लिए तो I think by road ही बहुत ही जल्दी पहुंच जाएंगे। तो उसके साथ साथ अगर आप अगर आप नॉर्मली हम लोग आ रहे थे, जैसे बाइक से आ रहे थे, तो हम लोग अपने टाइम पे निकलते हैं, कोई टेंशन नहीं रहता हम लोगों को। बट जब भी हम लोग m2m ferry से आ रहे थे तो कैसे है ना कि हम लोगों को एक पर्टिकुलर टाइम माइंड में लेके ही चलना पड़ता है। तो अलीबाग से लेके m2m Mandwa जो पोर्ट है वहाँ तक पहुँचने के लिए आपको एक घंटा लगेगा। एक घंटा इसके लिए मैप पे आपको दिखाएगा कि स्ट्रेट रोड है या कोई ट्रैफिक नहीं है, बट रोड में बीच में इतने सारे लोग आते रहते हैं और वो पूरा गांव वाला एरिया है, सो उसकी वजह से बहुत टाइम लगता है पहुंचने के लिए मांडवा तक। तो एक घंटा तो वो पहुंचने के लिए हम लोगों को भागा दौड़ी करनी पड़ेगी। अगर आप अलीबाग से दूर रहते हैं, अक्षी बीच हम लोग रहते तो और एक पाँच से दस मिनट हम लोग दूर रहते थे, लेकिन आप अगर मैक्सिमम डिस्टेंस से मुरुड, अगर आपने मुरुड में कहीं होटल बुक किया है तो मुरुड से Alibag two and half hour लगता है आने के लिए, और फिर वहाँ से एक घंटा मांडवा पहुँचने के लिए और फिर वहाँ से आपको बोट लेनी पड़ेगी। तो आपको उस टाइम को कैलकुलेट करके उतना जल्दी निकलना पड़ेगा अगर आप बोट से जा रहे हो तो। लेकिन अगर आप बोट से नहीं जा रहे तो आप अपने टाइम पे कभी भी निकल सकते हैं, बीच में कोई भी स्टॉप ले सकते हैं, आराम से टाइम पास करके आप अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ चिल करके हम आप बाय रोड घर पहुंच सकते हैं। सो, ये एक चीज़ है, आपको पर्टिकुलर परफेक्ट टाइम पे वहाँ पर आना पड़ेगा। उसके बाद अगर आप वहाँ पे जा रहे हैं तो कम से कम 20 टू 25 मिनट्स पहले पहुँचना ही होगा। टिकट चेक करके, टिकट वहाँ पे चेकिंग होती है, उसके बाद फिर वेटिंग एरिया में आपको वहाँ पे रुकना पड़ता है। सो, इसके लिए आपको प्रायर में प्रायर में आपको 25 मिनट्स तो वहाँ पे पहुँचना ही पड़ेगा। उसके बाद प्रॉब्लम क्या होता है m2m के साथ कि ना हमारे साथ हुआ ये चीज़, तो मैं बोल सकता हूँ कि जो टाइमिंग है, मतलब 2:15 की बोट थी लेकिन उसका टाइमिंग चेंज होके 1:15 हो गया। सो हम लोग जो पहले सोच रहे थे कि आराम से निकलेंगे और थोड़ा टाइम पास करके, तो वो नहीं कर सकते। उसके हिसाब से, बोट के टाइम के हिसाब से हम लोगों को भागना पड़ता, भागना पड़ा। तो ये आपको एक ध्यान रखना पड़ेगा, अगर बोट का टाइम चेंज हो गया है तो आपका ट्रिप आपको जल्दी शायद ख़त्म करना पड़ेगा और बोट के लिए भागना पड़ेगा। तो जैसे हम लोगों ने पहले सोचा था 12 बजे के आसपास, साढ़े बारह, एक बजे के आसपास निकलेंगे, बट हमें साढ़े ग्यारह बजे होटल से भागना पड़ा क्योंकि हमें सवा एक बजे का वहाँ पे हमारा बोट था और आधा घंटा तो पहले पहुँचना ही चाहिए। तो उसके वजह से हम लोग भाग रहे थे और ऑन टाइम पहुँचे वहाँ पे। तो ये एक इशू हो जाता है। सो अगर आप देखेंगे कि थाउजेंड रुपीज़ तो दो लोगों के लिए लग जाते हैं। सो, अगर आप बाय रोड से जा रहे हैं तो थाउजेंड रुपीज़ में I think Murud तक आप उतना ट्रैवल करके घूम के आप वापस घर भी आ सकते हो। अगर आप, मैं थाना में रहता हूँ तो अगर थाउजेंड रुपीज़ का पेट्रोल मैं बाइक बाइक में डालता था तो मैं अलीबाग जाके घूम के वापस आ सकता था। तो वो थोड़ा सा मुझे M to M ferry expensive side लगती है, आ, क्योंकि कैसे एक्स्ट्रा आपके थाउजेंड रुपीज़ बस वो बोट के चले जाते हैं। सो ये सारी, और अगर सो ये सारी चीज़ थी जो एक्चुअली मुझे मुझे इश्यूज़ लग रही थे कि उसकी वजह से मुझे ऐसा लगता नहीं कि उनके अगर आप रेगुलरली अगर अलीबाग जाते हैं तो m2m से जाना चाहिए। अगर अगर आप साउथ में नहीं रहते हैं तो, साउथ मुंबई में आप नहीं रहते हैं तो रेगुलरली अगर आपको अलीबाग जाना है तो yes it is really expensive side. अगर आप मिडिल क्लास है तो, अगर पैसे वाले हैं तो कोई बात नहीं, फिर कोई इशू नहीं होता। बट अगर आपको थोड़ा सा पैसे की भी चिंता है then definitely M to M एक एक्सपेंसिव साइड हो जाती है। उस पैसे में तो हम लोग पूरा अलीबाग घूम सकते हैं और उससे कम टाइम में, मतलब चार घंटे में हम लोग नॉन स्टॉप जाएंगे तो आप टू एंड हाफ आवर में अलीबाग पहुंच सकते हैं, ऐसे हैं। सो जल्दी भी जाके आपका पेट्रोल भी बचेगा और आपका खर्चा भी कम हो सकता है। बट ये सारी चीज़ें हैं जो मैंने एक कैलकुलेट अगर हम लोग करते हैं कि बाय रोड और बाय जेटी बाय बोट, तो ये डिफरेंस आ जाता है। तो अगर पैसे बचाने हैं तो I am definitely I will choose by road.
सो फाइनल अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि आ, क्या इतना भी इतना बुरा है क्या m2m? बिल्कुल नहीं। जो एक्सपीरियंस आपको मिलता है ना m2m में वो बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही अलग है। लाइफ में I think कि हर एक पर्सन अगर अलीबाग जा रहा है तो एक बार एक बार एटलीस्ट वन साइड तो आप m2m फेरी से कीजिए। जो एक्सपीरियंस आपको मिलेगा ना सच में, जैसे मैंने पहले भी बोला कि कितना टाइम हम लोग लाइफ में बोट में बैठते हैं और वो भी इतनी बड़ी बोट लाइफ में अगर हम लोगों को बैठने के लिए मिल रही है तो definitely we have to take that chance. जो मज़ा आता है, साइड में रिग्स वगैरह रहते हैं, बड़े बड़े बोट्स आपको दिखते हैं, जो ऑयल और सैंड के जो बोट्स हैं वो दिखते हैं आपको। उसके साथ साथ जब ये बोट चलती है तो सीगल्स जो बर्ड है वो आपके साथ साथ बीच बीच में फ्लाई करते रहते हैं, तो एक बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस होता है। अगर आप फर्स्ट टाइम जा रहे हैं तो डेफिनेटली आप जो अपर डेक एरिया है जहाँ, तो वहाँ पे आप डायरेक्टली फ्रंट में जाके खड़े रहने वाले हो। पूरा टाइम आप एक घंटा आपको कैसे चला जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, आपको पता नहीं चलेगा, इतना मज़ा आता है। सेकंड थर्ड टाइमर हो तो आप कैसे कैफेटेरिया में जाके आराम से एसी लाउंज में बैठ सकते हैं। बट हम लोग, मुझे ऐसा लगा कि 10 मिनट में हम लोग अंदर चले जाएंगे, बट पूरा एक घंटा हम लोग बाहर ही थे। बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत हवा आ रही थी। वहाँ पे शेड्स हैं तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं कि धूप वगैरह आएगी। बहुत मज़ा आता है। Definitely go, at least go for a once in a life time. But अगर रेगुलरली आप जा रहे हो then no, I think by road से बहुत ही सस्ते, बहुत ही ईजीली तरीके से हम लोग जा सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं एक बार बोलता हूँ कि अगर आपने किया नहीं है डेफिनेटली ट्राई एक साइड, तो एक साइड एक बार आप कर ही दीजिए। अगर आप जा, जाते टाइम अलीबाग से बाय रोड से जा रहे हैं अलीबाग, देन आते टाइम एक बार ट्राई कीजिए कि आप बाय m2m फेरी से मुंबई आए। So this was my video for this m2m ferry. मैंने आपको बताया कि किस तरह से ये बोट कैसी है, आप बुक किस किस तरह से कर सकते हैं, और उसके साथ साथ क्या ये इतनी does it really worth it, तो ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स मेरे माइंड में चल रहे थे, तो इसके लिए मैंने ये एक वीडियो एक डेडिकेट किया है इस m2m फेरी के लिए। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, आपको ये जो इन्फॉर्मेशन है वो अच्छी रहेगी। डू कमेंट डाउन बिलो कि आपको ये कैसी लगी है। So with that said guys, thank you for watching. I will end this video now. Like, share and do subscribe the channel. और इसके बाद I think मैं एक बार गाँव जाने वाला हूँ तो वो अच्छे अच्छे वीडियो आएंगे और थोड़ा सा सरप्राइज भी रहेगा। <laughs> So thank you for again, thank you again and I will see you in the next video. Bye.